हेलो आल में निकुम सर आपका स्वाध करता हूँ अपना चैनल पे अब सेंट्रल का होई या स्टेट का हर गुवर्मेंजब अपना तो बहुत बड़ी खुशकपरी आपके लिए लेकर आया हूं में आरा है एनल की तरफ से नोटिफिकेशन निकला है ठीक है 2020 और इंडिया के ले बाद में मैंने दिया है कोन सी ब्राइंट तो आप किसी ब्राइंट से वह एपले कर सकते हैं सब्मी औ가 इसको नहीं चाहिए यह कंसले幫 जेकलिए जे सेलरी 50,500 है ठीक है एज लिमिट देखिए ओपन के लिए 27 है ओबीस के लिए 30 और स्थी के लिए 32 ठीक है और EWS के लिए 27 है ओपन और EWS है दो ओके मैंजमेंट ट्रेनी का पोस्ट है फॉर्म स्टाट हो चुका है 24 वन से टीक है 24 जैन से स्टाट हो चुका है और लांस डेट है 13 फेबरोरी तो आप भी जल्दी से जाएए और यह फॉर्म भर लीजे ठीक है एक्जाम डेट का अभी तक द होताएगा ठीक है यह देखिए एक बात बताना चाहिए तो आपको की डिस्प्रिन है ना वह इंपॉर्ण्ट है कि मेंस ब्रांच है मतलब सीरेमिक्स केमिकल सिविल इलेक्ट्रिकल इस्ट्रूमेंटेशन इलेक्ट्रोनिस मेटालर्जी कर मेकेनिकल माइनिंग और इसके अं सीरम में देखते हैं पूरा तेबल या फिर से बस्क कर दीजिए खेंगे अपना बरांच क naρη प्रांच में किस रिच्ट्रूमें में तो आपको इलेक्ट्रिकल में आप्ले करने तो आप पुच्ड कर्में यह प्लेंगा नहीं अए ओंके फिर ठीक ब्रांच के लिए 590 और यह आप सब एक्जाम सेंटर है तो आप किसी भी सिटी से आफिला कर सकते हैं यह मेंड में सिटी इस बड़े बड़े ठीक है ओके सीलाबस और एक्जाम पैटन देखिए अभी दो पेपर होने वाले आपके एक पेपर वन है और एक पेपर टू है ठीक है पेपर वन में जन्रल अवेर्नेस न्यूमेरिकल अबिटी और एप्टिटूड जन्रल इंग्लिश डिया है और वर्बल और नॉन वर्बल इरिजनिंग है ठीक है यह 100 माक्स है और पेपर टू जो होगा वह आपके ब्रांच से रिलेटर होगा ठीक है जो आपका ब्रांच है उ 200 माक्स का पेपर है ठीक है और नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है और एक मार्क है एक क्वेस्चन को ठीक है ओके तो यही था अपना बहुत बड़ा रिकूर्मेंट अभी आपको जो गाइडेंस चाहिए इस रिकूर्मेंट के लिए और आपको सिलेक्शन के लिए वह सभी में देने वाला हूँ ठीक है नेक्स वीडियो देखिए सब्जेक वाइस स्ट्राजी में बदने वाले आपके लिए और खासकर मेरा फोकुस रहेगा नॉन टेक पार्ट के लिए जो अभी जो इंजियर्स होते उनका जो नॉन टेक है वह वह वीक रह जाता है क्यों अल्ड़ बस्ट